अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, सब कैसे हैं? आई होप कि सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, बहुत खुश होंगे, बहुत मज़े में होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही डिलीशियस सी chicken mughlai karahi, जो कि सबकी फेवरेट होती है और हम इसे बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे, घर में मौजूद इंग्रेडिएंट से बनाएंगे तो बहुत ही मज़े की बन के तैयार होगी इंशाअल्लाह। तो आपने अगर इस तरह की सिंपल सी chicken mughlai karahi तैयार करनी है तो आपने क्या करना है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है और हमारे चैनल को जो है आपने सब्सक्राइब करना है, उसके बाद वीडियो को लाइक भी करना है। तो चलें रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम लोगों ने एक कप घी में जो है चॉप्ड प्याज ले लिए हैं, उसको हम लोगों ने फ्राई करना है, लाइट गोल्डन ब्राउन करना है। ये हमारे पास चार से पाँच प्याज हैं। उसके बाद जो इसमें मसाले जाएंगे, खड़े मसाले जाएंगे, उनमें सबसे पहले आ जाता है खड़े मसाले हैं कुछ हमारे पास, ज़ीरा, काली मिर्च, लौंग और दालचीनी और जो बड़ी इलायची है उसका एक टुकड़ा, और टू टेबलस्पून यहाँ पे हमारे पास कोरिएंडर है, खुश्क धनिया, खसखस ले लेंगे टू टेबलस्पून। उसके बाद बादाम ले लेंगे दस से बारह। अब इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने ड्राई रोस्ट करना है। उसके बाद हम लोगों ने इसका पाउडर बना लेना है ग्राइंड करके। दूसरी साइड पे प्याज जो है हमारे लाइट गोल्डन ब्राउन होना स्टार्ट हो गए हैं। तो बस हमने इसका ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना। अब हमने इसमें ऐड कर देना है टमाटर और हरी मिर्चें। तकरीबन दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे और पाँच से छः सब्ज़ मिर्चें ली थी, उनको रफली काट के हम लोगों ने इस तरह से ऐड कर देना है, क्योंकि हम लोगों ने इसको अच्छे से फ्राई करने के बाद इसकी हम लोगों ने एक प्यूरी बना लेनी है, जिससे बहुत ही थिक ग्रेवी और बहुत ही मज़े की ग्रेवी बन के तैयार होगी। अब जो मसाले थे ना, हमने उनको कर लेना है ड्राई रोस्ट। एक साइड पे मसाले तैयार हो रहे हैं, दूसरी साइड पे हम लोग जो हमारे ड्राई मसाले हैं उनको ड्राई रोस्ट कर रहे हैं। तकरीबन दो से तीन मिनट तक हम लोगों ने इसको ड्राई रोस्ट कर लेना है मीडियम फ्लेम पे, इस तरह से हिलाते हुए, और हम लोगों ने इसको क्रश कर लेना है, उसको ग्राइंड कर लेना है। दूसरी साइड पे हमारा जो टमाटर, प्याज और हरी मिर्चों का जो मसाला है ये भी फ्राई हो चुका है। अब हम लोगों ने इसको निकाल लेना है, इसका ही पेस्ट बना लेना है। जिसमें हमने प्याज फ्राई किए थे उसी में हम लोगों ने चिकन फ्राई करना है। डेढ़ किलो हमारे पास तकरीबन चिकन है, इसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया। ये ऐड कर देंगे घी में। वन टेबल स्पून नमक चला जाएगा इसमें, या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी नमक शामिल कर सकते हैं। उसके बाद इसमें चला जाएगा हल्दी powder one teaspoon, one teaspoon red chilli powder इसमें चला जाएगा।
उसके बाद जो मसाला हमने बनाया था ना, जो ड्राई मसाला हमने बनाया है, वो इसमें डाल देंगे सारा। तो बहुत ही अमेजिंग टेस्ट होने वाला है, इंशाल्लाह आप लोगों को लाज़मी पसंद आएगा। मुझे यकीन है आप इस रेसिपी को लाज़मी ट्राई कीजिएगा। उसके बाद जो हम लोगों ने प्याज़ों की प्यूरी बनाई थी वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें हम लोगों ने क्या करना है, अब हमारे पास कोई काम नहीं है ज़्यादा, अब हमने इसमें सिर्फ पानी ऐड करना है वन कप। सबसे उससे पहले हम लोग इसमें two tablespoon ginger garlic का पेस्ट शामिल कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को, मसालों को, ताकि एक जान हो जाए। अब हम लोगों ने इसमें जो है वो एक कप पानी शामिल कर देना है। एक कप हमने इसमें पानी शामिल कर दिया। अब हमने इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लोगों ने चूल्हा अब ऑन करना है। अब चूल्हा ऑन कर देंगे और इसको कवर करके हम लोग पकाएंगे और ये स्टीम में ही पकेगा। कवर कर देंगे और तकरीबन हम लोगों ने इसको 20 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे कुक करना है। माशाल्लाह से 20 मिनट के बाद जैसे हमने ढक्कन उठाया, आप देख रहे हैं कितनी खूबसूरत लुक है, कितनी ख़तरनाक माशाल्लाह से। तो अब हम लोगों ने इसको तकरीबन पाँच से दस मिनट तक यहाँ पे हम लोगों ने इसकी भुनाई करनी है। चिकन हमारा कुक हो चुका है, सॉफ्ट हो चुका है, टेंडर हो चुका है। अब हम लोगों ने सिर्फ़ और सिर्फ दस मिनट हम लोगों ने इसकी मीडियम फ्लेम पे हमने इसकी भुनाई करनी है जस्ट। बहुत ही सिंपल, आसान और यमीएस्ट रेसिपी आपने लाजमी ट्राई करनी है। जब मैंने बनाई थी तो सबको बहुत पसंद आई थी, क्योंकि मैंने बाकी रेसिपी से हट के अपने तरीके से इसको बनाया है, अपनी कुछ इसमें फ़नकारियाँ ऐड की हैं, तो आपने लाजमी ट्राई करना है इस रेसिपी को। तो यहाँ पे हम लोग तीन से चार जो हैं साबुत हरी मिर्चें ऐड कर देंगे चूल्हा बंद करने से तीन से चार मिनट पहले, ताकि जो मिर्चों का अरोमा है वो भी हाँ, जो हमारा सालन है उसमें आ जाए ग्रेवी। तो माशाल्लाह से बहुत ही मज़े की, बहुत ही टेस्टी सी हमारी रेसिपी बन के तैयार हो चुकी है। उम्मीद है आप लोगों को ये रेसिपी देखने में मज़ा आया होगा और जब बनाएंगे तो और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो आपने ये रेसिपी को लाजमी ट्राई करना है। चले आपको ट्राई करके बताते हैं कि कैसी बनी है ये। तो ये पराठे के साथ भी बहुत अच्छी जाती है, नान के साथ भी और रोटी के साथ भी और तंदूरी रोटी के साथ भी। तो यहाँ पे मैं आपको ट्राई करके दिखा रही हूँ पराठे के साथ। तो हम लोगों ने थोड़ा सा बोटी का पीस लिया, थोड़ी सी ग्रेवी ली और बहुत ही टेस्टी आला, जैसे देगी टेस्ट आ रहा होता है ना, सेम वैसा टेस्ट आएगा।
तो आप भी इस रेसिपी को आज ही ट्राई करें और अपना फीडबैक हमारे साथ लास्ट में शेयर करें। उम्मीद है आज की सिंपल सी रेसिपी आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आई है तो like, share, subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपनी दुआओं में हमें याद रखें। अल्लाह हाफिज़।